नमस्कार दोस्तों, NEWS@9 में आप सबका स्वागत है। इससे पहले की खबरों की ओर बढ़े, आइए हेडलाइंस पर नजर डालते हैं। GANHRI ने भारतीय एनएचआरसी की मान्यता को फिर से किया नामंजूर। नियुक्तियों में राजनीतिक दखल को बताया कारण। संयुक्त राष्ट्र द्वारा मान्यता प्राप्त संस्थान है GANHRI। ओरंग नेशनल पार्क से मरा गैंडा हुआ बरामद। असम में स्थित है ओरंग नेशनल पार्क। एक सींग वाले गैंडे के लिए है मशहूर। और विदेशी ऑनलाइन गेमिंग कंपनियों पर गिरी गाज। फेमा के तहत ईडी ने की 25 ठिकानों पर कार्रवाई। विदेशी मुद्रा बाजार की समस्याओं से निपटना है फेमा। आइए खबरों की ओर बढ़ते हैं। GANHRI यानी global alliance of national human rights institutions ने भारत के राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग या एनएचआरसी की मान्यता को फिर से नामंजूर कर दिया है। ये एक दशक में दूसरी बार हुआ है कि GANHRI ने एनएचआरसी को मान्यता देने में रुचि नहीं दिखाई है। संस्थान ने इसके लिए नियुक्तियों में राजनीतिक दखल, मानवाधिकारों के उल्लंघन की जांच में पुलिस की बढ़ती भागीदारी, सिविल सोसाइटीज के साथ खराब सहयोग जैसी चीजों का हवाला दिया है। इसके अलावा कर्मचारियों व नेतृत्व में विविधता की कमी और हाशिए पर रहने वाले समूहों की सुरक्षा के लिए जरूरी कार्रवाई की कमी को भी जिम्मेदार बताया है। साथ ही संस्थान ने आयोग को राष्ट्रीय संस्थानों की स्थिति पर संयुक्त राष्ट्र के पेरिस सिद्धांतों के अनुकूल भी नहीं पाया। उसने आयोग की स्वतंत्रता, बहुलवाद, विविधता और जवाबदेही की कमी के बारे में चिंता जताई। संयुक्त राष्ट्र के पेरिस सिद्धांत को संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा 1993 में अपनाया गया। इसके तहत राष्ट्रीय मानवाधिकार संस्थानों को अंतर्राष्ट्रीय मान्यता देने के लिए मानदंड तय किए गए हैं। इसके तहत छह मूल मानदंड तय किए गए हैं और ये मूल मानदंड हैं जनादेश और क्षमता, सरकार से स्वायत्तता, एक कानून या संविधान द्वारा गारंटीकृत स्वतंत्रता, बहुलवाद, पर्याप्त संसाधन और जांच की पूरी ताकत। मान्यता हासिल करने के लिए राष्ट्रीय मानवाधिकार संस्थानों को इन्हें पूरा करना जरूरी होता है। भारतीय एनएचआरसी की स्थापना 1993 में संसद द्वारा पारित मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम के तहत की गई है। जब 1999 में एनएचआरआई के लिए मान्यता प्रक्रिया की शुरुआत हुई, तभी से इसे ए स्थिति एनएचआरआई के रूप में मान्यता दी गई है। एक बार मान्यता नामंजूर होने के बाद इसने 2006, 2011 और 2017 में भी यह स्थिति बनाए रखी है। वहीं global alliance of national human rights institutions या GANHRI संयुक्त राष्ट्र द्वारा मान्यता प्राप्त संस्था है। इसे 16 ए स्थिति वाले राष्ट्रीय मानवाधिकार संस्थान शामिल है। इन्हें अमेरिका, यूरोप, अफ्रीका और एशिया प्रशांत के हर इलाके से चार चार के आधार पर प्रतिनिधित्व दिया गया है। ए स्थिति की मान्यता वाले संस्थान GANHRI के कामकाज और फैसले में भागीदारी निभाते हैं। साथ ही साथ मानवाधिकार परिषद और दूसरे संयुक्त राष्ट्र के निकायों के काम में भी भागीदार बनते हैं। सब कमेटी ऑन एक्रेडिटेशन या एससीए के जरिए GANHRI हर पाँच साल में राष्ट्रीय मानवाधिकार संस्थानों की समीक्षा करता है और उसे मान्यता देता है। समीक्षा में देखता है कि संस्थान पेरिस सिद्धांतों के मुताबिक काम कर रहा है या नहीं। अगर संस्थान पेरिस सिद्धांतों से भटकता है तो उसकी ए कैटेगरी की मान्यता रोक दी जाती है। एनजीटी यानी नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल की दक्षिणी पीठ ने वेलाचेरी झील की सीमा के भीतर मकान बनाने की मंजूरी पर नोटिस जारी किया। नोटिस में Tamil Nadu housing board of Tamil Nadu urban habitat development board को निर्देश दिया गया है कि वे इस बारे में एक रिपोर्ट दाखिल करें। एनजीटी का गठन 18 अक्टूबर 2010 को एनजीटी एक्ट 2010 के तहत किया गया। इसे राष्ट्रीय पर्यावरण अपीलीय प्राधिकरण के जगह पर स्थापित किया गया है। इसका गठन किसी भी पर्यावरणीय विवादों से निपटने के लिए एक विशेष निकाय के रूप में किया गया है। इसका काम पर्यावरण, वन और अन्य प्राकृतिक संसाधनों के संरक्षण से संबंधित मामलों का बेहतर और तेजी से निपटारा करना है। राष्ट्रीय हरित अधिकरण अधिनियम के मुताबिक एनजीटी के लिए ये जरूरी है कि उसके पास आने वाले पर्यावरण संबंधी मुद्दों का निपटारा छह महीने के भीतर हो जाए। एनजीटी का मुख्यालय दिल्ली में है, जबकि अन्य चार क्षेत्रीय कार्यालय भोपाल, पुणे, कोलकाता और चेन्नई में स्थित है। एनजीटी के अध्यक्ष की नियुक्ति भारत के मुख्य न्यायाधीश की सलाह से केंद्र सरकार द्वारा की जाती है। न्यायिक सदस्यों और विशेषज्ञ सदस्यों की नियुक्ति के लिए केंद्र सरकार द्वारा एक चयन समिति का गठन किया जाता है। एनजीटी के सभी सदस्यों का कार्यकाल पाँच साल तक का होता है। वे दोबारा चुने जाने के पात्र नहीं होते हैं। अब आप सभी के लिए एक जरूरी सूचना, StudyIQ IAS Hindi team Hindi माध्यम में छठा लाइव फाउंडेशन बैच लेकर आ गई है। सात जून से शाम में छह बजे इस बैच की शुरुआत हो रही है। इस कोर्स में प्रतिदिन ढाई से तीन घंटे की नियमित कक्षाओं के अलावा हस्तलिखित नोट्स, पीडीएफ, मुख्य परीक्षा हेतु उत्तर लेखन कार्यक्रम सहित अन्य बहुत से उपयोगी फीचर्स आपको प्राप्त हो सकेंगे। इस कोर्स में डिस्काउंट हासिल करने के लिए आपको अमृत लाइव कोड का इस्तेमाल करना होगा। इससे ये कोर्स आपको केवल अठारह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में हासिल हो जाएगा। कोर्स के संबंध में और अधिक जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक को क्लिक कर सकते हैं।
आइए वापस खबरों की ओर बढ़ते हैं। असम के वन अधिकारियों ने ओरंग नेशनल पार्क में एक मरा हुआ गेंडा बरामद किया। दुनिया भर में गेंडे की कुल पाँच प्रजातियाँ पाई जाती हैं। इनमें अफ्रीका में सफेद और काले गेंडे, एशिया में जावा और सुमात्रन गेंडे और एक सींग वाले गेंडे शामिल हैं। भारत में केवल एक सींग वाला गेंडा पाया जाता है। गेंडे की प्रजाति में एक सींग वाला गेंडा सबसे बड़ा होता है। इस गेंडे की पहचान एकल काले सींग और त्वचा के भूरे रंग से होती है। ये मुख्य रूप से घास, पत्तियों, झाड़ियों और पेड़ों की टहनियों, फल और जलीय पौधे आदि खाते हैं। इसका दायरा इंडो नेपाल के तराई इलाके, उत्तरी पश्चिमी बंगाल और असम तक सीमित है। भारत में गेंडे मुख्य रूप से असम, पश्चिम बंगाल और उत्तर प्रदेश में पाए जाते हैं। असम में इसके लिए चार क्षेत्रों को संरक्षित किया गया है और ये क्षेत्र कौन-कौन से हैं? पोवितोरा वन्यजीव अभ्यारण्य, Rajiv Gandhi Orang national park, Kaziranga national park और मानस राष्ट्रीय उद्यान। इन सभी में मिलाकर इनकी आबादी कुल 2500 से अधिक है। भारतीय गेंडों को आईयूसीएन की रेड लिस्ट में वल्नरेबल का दर्जा हासिल है। इसे साइट्स की सूची एक में रखा गया है। साइट्स की सूची एक में वैसे लुप्त प्राय प्रजातियों को शामिल किया जाता है जिनका व्यापार होने से उन्हें और अधिक खतरा हो सकता है। अगर भारत की बात करें तो इसे वन्यजीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर की अनुसूची एक में शामिल किया गया है। वहीं ओरंग नेशनल पार्क असम के दरांग और सोनितपुर जिले में मौजूद है। यह ब्रह्मपुत्र नदी के उत्तरी तट से सटा हुआ है और यह ब्रह्मपुत्र नदी के उत्तरी तट पर मौजूद एक सींग वाले ग्रेट इंडियन राइनो का एकमात्र नेशनल पार्क है। एक सींग वाले गेंडों के अलावा यहाँ पिग्मी हॉग, हाथी, हॉक हिरण, जंगली सुअर आदि जंगली जानवर भी पाए जाते हैं। धनसिरी और पचनोई नदी इस पार्क को दो हिस्सों में बांटती है। ये दोनों ब्रह्मपुत्र नदी की सहायक नदियाँ हैं। ओरंग नेशनल पार्क को मिनी काजीरंगा नाम से भी जाना जाता है। इसे मिनी काजीरंगा इसलिए कहा जाता है कि दोनों नेशनल पार्कों का भूगोल तकरीबन एक जैसा ही दिखता है। दोनों में दलदल जमीन, नदी धाराएँ और घास के मैदान पाए जाते हैं। ओरंग नेशनल पार्क को 1985 में एक अभ्यारण्य के रूप में स्थापित किया गया। आगे चलकर अप्रैल 1999 में सरकार ने इसे एक राष्ट्रीय उद्यान घोषित कर दिया। फिर 2016 में केंद्र सरकार ने इसे देश का उनचासवां टाइगर रिजर्व घोषित कर दिया। प्रवर्तन निदेशालय या ईडी ने फेमा यानी विदेशी मुद्रा प्रबंधन अधिनियम के तहत दिल्ली, गुजरात, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश और आंध्र प्रदेश में 25 जगहों पर विदेशी पंजीकृत ऑनलाइन गेमिंग कंपनियों और वेबसाइटों के खिलाफ कार्रवाई की है। फेमा एक नागरिक कानून है, इसे संसद द्वारा 1999 में पारित किया गया, मगर इसे लागू 1 जून 2000 से किया गया था। इसे विदेशी व्यापार और भुगतान की सुविधा से संबंधित कानूनों को एक साथ लाने के लिए बनाया गया। साथ ही इसे भारत में विदेशी मुद्रा बाजार के व्यवस्थित विकास और रखरखाव को बढ़ावा देने के लिए भी लाया गया है। इसके तहत विदेशी मुद्रा से जुड़े सभी लेन देन को पूंजी या चालू खाता लेन देन के रूप में बांटा गया है। इस कानून में ईडी को विदेशी मुद्रा कानूनों और विनियमों के उल्लंघनों की जांच करने की जिम्मेदारी दी गई है। साथ ही इसे कानून का उल्लंघन करने वालों को सजा दिलाने और उन पर जुर्माना लगाने की भी जिम्मेदारी दी गई है। ईडी भारत सरकार के प्रमुख वित्तीय जांच एजेंसी के रूप में काम करता है। यह एक बहु अनुशासनिक संगठन है। इसे मनी लॉन्ड्रिंग के अपराध और विदेशी मुद्रा कानूनों के उल्लंघन की जांच की जिम्मेदारी दी गई है। इसे फेमा के अलावा मनी लॉन्ड्रिंग प्रिवेंशन एक्ट 2002 और भगोड़ा आर्थिक अपराधी अधिनियम 2018 के खिलाफ भी मामलों की जांच करने की ताकत दी गई है। आइए बुलेटिन पर आधारित प्रश्नों को देख लेते हैं। प्रवर्तन निदेशालय यानी ईडी के वैधानिक कार्यों में निम्नलिखित में से कौन सा अधिनियम का प्रवर्तन शामिल नहीं है? विदेशी मुद्रा प्रबंधन अधिनियम 1999, the bilateral netting of qualified financial contracts act 2020, money laundering prevention act 2002, भगोड़ा आर्थिक अपराधी अधिनियम 2018। दूसरा प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग एक वैधानिक निकाय है और इसकी स्थापना उन्नीस सौ तिरानवे में संसद द्वारा पारित मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम के तहत की गई है। भारत में केवल एक सींग वाला गैंडा पाया जाता है, जो गैंडे की प्रजाति में सबसे बड़ा होता है। ओरंग नेशनल पार्क ब्रह्मपुत्र नदी के उत्तरी तट से सटा हुआ है और यह ब्रह्मपुत्र नदी के उत्तरी तट पर मौजूद एक सींग वाले ग्रेट इंडियन राइनो का एकमात्र नेशनल पार्क है। उपयुक्त में से सही कथन या कथनों का चुनाव कीजिए। केवल एक, केवल एक और तीन, केवल दो और तीन, एक दो और तीन। पिछले बुलेटिन पर आधारित प्रश्नों को देख लेते हैं। विश्व कछुआ दिवस 2023 की थीम क्या रखी गई है? Adopt dot shop, I love turtles, save the turtles, इनमें से कोई नहीं। सही जवाब है विकल्प बी यानी आई लव टर्टल्स। दूसरा प्रश्न था, अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। गीतांजलि श्री इस पुरस्कार की पहली विजेता है। पिछले साल यह पुरस्कार टॉम ऑफ सैंड पुस्तक के लिए दिया गया था। 2023 के पुरस्कार के लिए टाइम शेल्टर पुस्तक को चुना गया। उपयुक्त में से सही कथन या कथनों का चुनाव कीजिए। केवल एक, केवल एक और तीन, केवल दो और तीन, एक दो और तीन। और इसका सही जवाब है विकल्प सी यानी केवल दूसरा और तीसरा कथन सही है। इस्माइल कादरी इस पुरस्कार के पहले विजेता हैं, न कि गीतांजलि श्री। तो फिलहाल के लिए इस बुलेटिन में इतना ही। जल्द मिलेंगे एक और नए बुलेटिन के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।